अरे दोस्त अब सर घटना जो घटी इसके बारे में सर बता दिए।
क्या है पूरा मामला सर?
नहीं देंगे छोड़ दीजिए।
B A B com B S C M A M com करें विश्व की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी इग्नू से। सॉल्व असाइनमेंट्स और गाइड बुक्स प्राप्त करें। संपर्क करें Mahakal computers DAV PG college के पास, पंच मंदिरा मोड़ से दाहिने, Siwan.
R S gems and jewellers जहां आपके लिए हॉलमार्क जेवर एक से बढ़कर एक डिजाइनों में उपलब्ध हैं। वहीं लेनी हो गोल्ड, डायमंड या चांदी के जेवर तो आज ही चलें सिर्फ और सिर्फ R S gems and jewellers, सबसे विश्वसनीय shop Lal palace station road Siwan. Mobile number nine five seven two six five eight six four nine और seven nine seven nine eight six nine four seven four.
नमस्कार, आप देख रहे हैं ATN LIVE और मैं हूं चंदन। Siwan में दीपक की हत्या कर दी गई। दीपक की हत्या क्यों हुई, कैसे हुई और किन कारणों से हुई, यह अभी तक स्पष्ट नहीं हो सका है। लेकिन आपको बता दें कि जिस तरीके से रविवार की शाम चार बजे से जो खबरें पूरे इलाके में आग की तरह फैली, वो खबर यह फैली कि दीपक का एनकाउंटर कर दिया गया और उसके साथ रहने वाले कुछ उसके ही साथियों को एसटीएफ ने गिरफ्तार भी कर लिया। लेकिन जब दीपक का बॉडी सदर अस्पताल में पहुंचा और वो भी बड़हरिया की प्रखंड प्रमुख की गाड़ी में, तो सब लोग देख करके भौचक रह गए कि आखिरकार बड़हरिया प्रखंड प्रमुख की गाड़ी में दीपक का शव कैसे मिला और इसको लेकर के तरह-तरह की चर्चा होने लगी। थोड़ी देर के बाद परिजनों को जानकारी मिली और Siwan के नगर थाना इलाके के लक्ष्मीपुर मोहल्ले के रहने वाले दीपक कुमार के चाचा पूर्व वार्ड पार्षद नंदलाल भगत पहुंचे और प्रशासन ने उनसे कहा कि आप इन्हें पहचानिए कि क्या यही दीपक हैं। तो जब स्कॉर्पियो जो ब्लैक कलर की थी उसमें नंदलाल भगत जब पहुंचे तो उन्होंने देखा कि दीपक यही है जो उनका भतीजा था और जिसकी मौत हो चुकी थी। लेकिन अभी भी दीपक की मौत की जो मिस्ट्री है वो इर्द गिर्द घूम रही है। यह नहीं समझ में आ रहा है कि दीपक की हत्या की गई या फिर कैसे हत्या हो गई। तरह तरह की लोग बातें कर रहे हैं। हालांकि नंदलाल भगत ने यह आशंका व्यक्त की है कि इसे जहर दे करके मार दिया गया है। क्या हुआ है?
ये हैं आप? आप ये हैं?
अरे उसका चाचा है।
अच्छा, कैसे क्या हुआ है?
हम तो ये नहीं जानते थे कैसे क्या हुआ है, मगर उसका गोली कहीं नहीं, कहीं नहीं लगा हुआ है ना।
किसकी मौत हुई है?
मेरे भतीजा को हुई है, दीपक कुमार।
क्या नाम उनका?
कैसे क्या सूचना मिला है आप लोगों को?
सूचना हमको एक आदमी कॉल की है, उसके बाद मनीष टाउन थाने में रहते हैं। मनीष हमसे बोला कि कहाँ है नेताजी, हम सर घर अथी छपिया हैं, अच्छा आइए तो आपको द्वार पाए हुए हैं। हम द्वार पर आए तो हमारे घर घर गए थे तो लेडीज लोग थी, लेडीज लोग कुछ नहीं बोले।
बोले कि जाइए आपसे बात करेंगे। हम उनके पास गए तो बोला कि उनको मार दिए थे, आ, गाड़ी से लोग भाग रहे थे, हम धरे हुए हैं। चार आदमी के अरेस्ट किए हैं।
कौन कौन फोन किया था?
एक उनका नाम तो भुला रहे हैं, हमको दिखाए हुए थे। एक बड़हरिया के थे, एक प्रमुख थे, आ, दो आदमी के नाम याद नहीं है।
कहाँ गए थे ये लोग? कहाँ गए थे?
ये हमको मालूम नहीं, ये हमको नहीं जानकारी था।
ये कब आपको सूचना मिला है सर?
ए, सूचना मिला है लमसम चार या पाँच बजे, चार पाँच बजे।
किस तरह का मारा गया है इनको?
इनके पिताजी का नाम क्या है?
सुरेश प्रसाद।
सुरेश प्रसाद।
ये जो ये जिनकी मौत हुई,
घटना कहाँ घटी और कैसे मौत हुई आखिर, ये क्या पता चला?
सर हमको जानकारी नहीं, हमको दूसरे के माध्यम, टाउन थाना के माध्यम से हमको जानकारी हुई है।
आप अभी बॉडी देखे हैं तो क्या लग रहा है किस तरह से इनकी हत्या की गई है?
बॉडी
हत्या नहीं हुई है, गोली नहीं मारा गया है, इनकी या जहर खिलाया जाए या जोची खिलाया गया है।
अच्छा जी,
हम पूरा बॉडी चेक कर लिए हैं।
कहाँ पे डेड बॉडी मिला है? कहाँ पे मिला है?
हम तो बॉडी ना ना यहाँ हम सूचना मिला, टाउन थाना हमको सूचना दिया, खुद मनीष जी हमारा, हमारे पास गए थे, मनीष जी हमसे पूछे, मनीष जी से बताए हम कि आप हॉस्पिटल पूछे ऐसा बात है, टाउन थाना में रहते हैं।
ये मनीष जी कौन है?
ये
ये जिनकी मौत हुई है वो क्या करते थे?
किसी से दुश्मनी कुछ?
ये अपना धंधा करते थे, का प्याज बालू का धंधा था, बांस बेचते थे।
ये घर से ये घर से कब निकले थे?
ए, तो हम तो दुकान अलग है, हम अलग रहते हैं, दुकान पर रहते थे, घर अकेले हैं।
माने कौन कौन साथ में था ये नहीं पता है, कौन कौन साथ में किनके साथ निकले थे ये?
ये लोग चार पांच आदमी थे,
हाँ।
कौन कौन लोग थे?
इनके संगे उसका क्या एक संतोष होगा, आ, एक नंगरू होगा, आ,
कौन कौन लोग हैं ये, कहाँ के रहने वाले हैं?
उसका क्या नाम है? ए,
संतोष कहाँ के हैं?
हालांकि वहां पे लोग भी काफ़ी आक्रोशित थे, जो दीपक के परिजन थे या फिर उनके मोहल्ले के लोग थे। लेकिन सवाल यह है कि दीपक से प्रखंड प्रमुख की गाड़ी से क्या है कनेक्शन। दरअसल आपको बता दें कि इस पूरे मामले में जिस तरीके से Siwan के एसपी कार्यालय से एक प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई है और उस प्रेस विज्ञप्ति में यह कहा गया है कि दीपक एक अपराधी किस्म का व्यक्ति था और उसमें यह बताया गया है कि टेरी घाट से होकर के सिधवल की तरफ ये लोग जा रहे थे। उस दौरान एसआईटी टीम को सूचना मिली और जब पुलिस को ये लोग देखे तो भागने लगे। भागने लगे। उस क्रम में Siwan का कुख्यात गोलू सिंह भी मौजूद था और गोलू सिंह पुलिस को चकमा देकर के वहां से फरार हो गया। चार लोगों की उसमें गिरफ्तारी हुई, जिसमें एक मोहम्मद सलमान उर्फ सैफ, दूसरा आ, जो सल्लू मोहम्मद मिनहाज उर्फ सल्लू जो बड़हरिया प्रखंड प्रमुख का पति है, और राहुल यादव, और उसके बाद चौथा आ, अमन यादव। और इन चार लोगों की गिरफ्तारी हुई। पुलिस का कहना है, जो प्रेस विज्ञप्ति जारी हुई है एसपी कार्यालय से, उसमें कहना है कि जो ब्लैक रंग की स्कॉर्पियो थी, उस स्कॉर्पियो में एक व्यक्ति मृत उसमें रखा गया था, उसके शव को रखा गया था और बाद में जब उसकी पहचान हुई तो वो दीपक कुमार निकला, जो कि Siwan शहर के लक्ष्मीपुर मोहल्ले का रहने वाला था और वो अपराधी किस्म का व्यक्ति था। इस पर कई थानों में अलग-अलग कई कांड दर्ज थे। पुलिस को इसकी कई दिनों से तलाश थी। वो तमाम चीज़ें हैं, लेकिन सबसे बड़ी सवाल यह है कि दीपक प्रखंड प्रमुख की गाड़ी के साथ क्या कर रहा था और इनके साथ जो चार लोग पकड़े गए थे ये लोग क्या कर रहे थे। उस वक्त जब दीपक की मौत हुई उस वक्त कौन-कौन लोग वहां मौजूद था, यह भी तमाम तरह की चीज़ें हैं जिसको प्रशासन के द्वारा जांच करनी होगी। प्रशासन को यह भी पता लगाना होगा क्योंकि परिजन लगातार यह मांग कर रहे हैं कि दीपक की हत्या हुई है तो कैसे हुई है, ये क्लियर करना होगा। हालांकि रविवार की रात में पोस्टमार्टम दीपक का हो गया, उसके बाद से कहा जा रहा है कि एफएसएल की भी टीम आएगी, बिसरा भेजा जाएगा यहाँ से दीपक का, एफएसएल टीम लेकर के जाएगी और उसके बाद से जो वहाँ से रिपोर्ट आएगा उसके बाद ही पता चलेगा कि दीपक की हत्या किन कारणों से हुई है, कैसे हुई है, किस तरह से मौत हुई है। संदिग्ध अवस्था में जो मौत हुई है दीपक की, उसको लेकर के कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। यह भी कहा जा रहा है कि आ, टेरी घाट के आसपास कोई ज़मीन की बाउंड्री हो रही थी, उसमें कुछ और लोग थे जो वहां से भाग खड़े हुए और विवाद बताया जा रहा है कि दो बजे के आसपास भी एक बार पुलिस और इन लोगों के बीच में विवाद हो चुका था। दूसरे राउंड में जो ये लोग गाड़ी से जा रहे थे उस दौरान एसआई की एसआईटी की टीम ने जब पीछा किया तो ये भागने लगे और उस दौरान इनकी वहाँ से गिरफ्तारी हुई, जिसमें दीपक का शव पाया गया और दीपक का शव प्रखंड प्रमुख बड़हरिया की उनके गाड़ी में पाया गया। तो ये तरह तरह के सवाल हैं जो कि अभी तक क्लियरफाई नहीं हो रहा है कि आखिर दीपक की मौत हुई तो कैसे हुई, और इसको लेकर के परिजन भी जानना चाहते हैं। जिस सैफ की गिरफ्तारी हुई है वही सलमान सैफ है जो राजस्थान में गिरफ्तार किया गया था ओसामा साहब के साथ और जेल में था। छपिया में जो जमीनी विवाद हुआ था उस मामले में एफआईआर में जो नाम आया था उसमें ओसामा साहब के साथ सलमान का भी नाम आया था और जब यहाँ से जमानत मिली तो सैफ जो है लगभग 15 से 20 दिनों से वो जेल से बाहर था और वही सैफ है जिसकी कल फिर से गिरफ्तारी हुई है। मिनहाज उर्फ सल्लू जो कि बड़हरिया प्रखंड प्रमुख का पति है और इस पर भी आ, इसके पहले भी आ, मामले दर्ज हो चुके हैं, इसको भी इसको लेकर भी आ, पुलिस को इसकी तलाश थी और कल इसकी भी गिरफ्तारी हो गई है। और गोलू सिंह जो कि कहा जा रहा है कि Siwan जिले के जीबी नगर के माधोपुर का रहने वाला है, पुलिस को कई दिनों से उसकी तलाश है लेकिन वो पुलिस के हत्थे नहीं चढ़ता है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक यह जानकारी मिली है कि गोलू सिंह किसी तरह का कोई मोबाइल नहीं रखता है ताकि प्रशासन उसका लोकेशन न ले ले और गिरफ्तार न कर ले। कल यही भनक पुलिस को मिली थी, सूचना मिली थी कि गोलू सिंह इन तमाम लोगों के साथ टेरी घाट के आसपास है, जिस पर एसआईटी की टीम वहां पर नाकेबंदी की और उसके बाद से ये लोग वहां से फरार हो गए। गोलू सिंह वहां से फरार हो गया और चार लोगों की गिरफ्तारी हो गई।
तो ये चीज़ें हैं जिसको लेकर के दीपक की हत्या का जो राज है वो राज अभी तक नहीं खुल रहा है, लेकिन पुलिस को इस राज का पर्दाफाश करना होगा कि आखिर दीपक की मौत हुई है तो कैसे हुई है, क्या वाकई में इसे जहर देकर के मार दिया गया है या फिर कैसे मारा गया। क्योंकि बहुत सारे लोग हैं वो सवाल उठा रहे हैं। आ, आपने देखा होगा कि जब खबरें चलती हैं तो उस पर कमेंट्स आता है तो लोगों का कहना है कि पुलिस ने मार दिया है और परिजन जो थे चाचा दीपक के, उनका कहना है कि जहर दे करके आशंका उन्होंने व्यक्त की कि दीपक को मारा गया है। तो ये चीज़ें जो हैं ये क्लियरफाई नहीं हो रहा है। तो जब तक ये क्लियर नहीं होगा तो इसको लेकर के आ, कहीं ना कहीं प्रशासन भी कटघरे में है और आ, उसको क्या जवाब देना होगा और इस पर कहीं ना कहीं क्लियर करना होगा कि दीपक की मौत किस किन कारणों से हुई, किन वजहों से हुई और आखिर जो ज़मीन का जो विवाद वहाँ जो बाउंड्री का काम चल रहा था वो किसका था। कहा जा रहा है कि वहाँ पे भी बहुत सारे ऐसे असामाजिक तत्व थे जो कि वहाँ से फरार हो गए। हालांकि दीपक की तलाश पुलिस को थी, कई महीनों से चल रही थी, कई मामलों में वांछित था दीपक और एसपी ने तो सीधे तौर पर यह क्लियर कर दिया है कि दीपक अपराधी किस्म का व्यक्ति था। इसी तरीके से इस खबर को लेकर के लगातार फॉलोअप हम करते रहेंगे। तमाम लोगों से एक गुजारिश होगी, जो भी हमारे दर्शक हैं, कि ATN LIVE बिहार के फेसबुक पेज पर आप जाएं और वहां जा कर के ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि हम छोटी बड़ी जो भी खबरें हो, चाहे क्राइम से जुड़ी खबर हो या फिर पॉलिटिकल खबर हो या फिर सामाजिक सरोकार से जो जुड़ी खबरें हैं, वो हम आप तक पहुंचाने का काम करते रहें। और हमारे ATN LIVE के यूट्यूब चैनल पर भी जाएं, वहां भी ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि वो तमाम छोटी बड़ी खबरें हम आप तक पहुंचाने का काम करते रहें। धन्यवाद।